अकेले चलना सीख लो जरूरी नहीं कि जो आज तुम्हारे साथ है वो कल भी तुम्हारे साथ हो एतबार जरूर करें लोगों पर पर किसी को ये मौका न दे कि वो आपको अंधा ही समझने लगे बड़ा मुश्किल काम दे दिया है आज वक्त में मुझे कहता है तुम सब के हो गए अब ढूंडो उन्हें जो तुम्हारे है खामियां भी बहुत हैं खूबियां भी बहुत हैं ढूंडने वाले अब तुम सोच तुझे चाहिए क्या मुझे मिल जाए जो आसानी से उसकी खुआहिश किसे है जित तो उसकी है जो मुकद्दर में लिखा ही नहीं बूंड सा जीवन है इंसान का लेकिन अहंकार सागर से भी बड़ा है कड़वा सच है ये कि जब तक आप काम के हैं तब तक लोग आपको पहचानेंगे क्योंकि दिया जलाने के बाद माचिस की दीली फैक दी जाती है लोग आपसे नहीं आपकी हैसियत से हाथ में लाते हैं सम्मान हमेशा समय और स्थिती का होता है पर लोग उसे अपना समझ लेते हैं जैसे भगवान गणिश की प्रतिमा के पास बैठे मूशक को पूजा जाता है और घर में घुसे मूशक को मार दिया जाता है कभी ये सोच कर दुखी न हुआ करो कि लोग सिर्फ मुझे जरूरत के वक्त ही याद करते हैं ये संसार जरूरत के हिसाब से ही चलता है सर्दियों में जिस धूप का इंतजार होता है उसी सूरज का गर्मियों में तिरसकार होता है आपकी कीमत तभी होगी जब आपकी जरूरत होगी जी न पाए कभी खुलकर जिन चार लोगों के डर से उन चार लोगों को कभी देखा भी है कि कैसे दिखते हैं किसी की मीठी बातों का केवल ये मतलब नहीं होता कि आप उसके लिए खास हैं कभी कभी कबूतर को खिलाने के लिए नहीं बलकी पकड़ने के लिए भी दाना डाला जाता है इतनी जल्दी दुनिया की कोई चीज नहीं बदलती जितनी जल्दी इनसान की नजरे और नियत बदल जाती है वो लोग किसी के नहीं होते चो दोस्त और रिष्टों को कपड़ों की तरह बदलते हैं हर इनसान की ये ख्वाहिश होती है कि उसे सब पहचाने पर साथ ही ये चिंता भी सताती है कि उसे कहीं सही में कोई पहचान ना ले उसके साथ तो गुजारा हो सकता है जिसके तबियत खराब हो पर उसके साथ गुजारा नहीं हो सकता जिसकी नियत खराब हो किनारे पर तेरती लाश को देखकर समझाया कि बोज शरीर का नहीं सिर्फ सांसों का था सिवाई इश्वर के किसी से उमीद न रखना सिवाए अपने कर्मों के किसी से खौफ न खाना परिंदों की भूख को बस दो चार दाने चाहिए लेकिन इनसान की फित्रत को खजाने चाहिए इनसान को सबसे पहले धनवान बनने की चाहत होती है फिर उसे शोहरत की आज जागती है फिर उसमें शक्ती की लालसा जाकती है और आखिर में वो शान्ती की तलाश में मिट्टी में मिल जाता है इंसान भी कितना अजीब है ना दौलत चाहे कितनी भी बैमानी से घर लाए पर उसकी चौकिदारी के लिए एक इमानदार इंसान को ही ढूलता है इंसान नीचे बैठा दौलत गिनता है कल इतनी थी आज इतनी बढ़ी उपर वाला हसता है और इंसान की सांसे गिनता है कल इतनी थी आज इतनी बची दुनिया के रहन बसेरे में पता नहीं कितने दिन रहना है जीत ले सब के दिलों को बस यही जीवन का गहना है फिर मिलेंगे दोस्तो अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना खयाल रखना और हमेशा मुस्कुराते रहना